सो हे व्हाट्सअप गाइस, आज की इस वीडियो में सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं configuring private Google access and cloud N A T का। सो, जैसे जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे जैसे आपका ना आपकी जो लैब है बड़ी इजीली कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। सो, यहाँ से पासवर्ड को कॉपी कर लेना, इसको जो है इनकॉग्निटो मोड में ओपन करना, ठीक है। इससे क्या होगा, बेफालतू की ईमेल आईडीज क्रिएट नहीं होगी, ठीक है। एंटर दबाना, जो पासवर्ड कॉपी करा तो पेस्ट करना, एंटर दबाना। सो, हाँ देखो, बहुत बार ये आपसे पूछेगा I understand, तो I understand पे क्लिक कर देना। कभी कभी नहीं पूछता है, जैसे मुझ में नहीं पूछा है। Then आप अंदर आओगे तो आपसे पूछेगा कुछ टर्म्स एंड कंडीशन एग्री करने का, तो वो भी कर देना, ठीक है। उसके बाद आपका भी कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब हम अपना काम करते हैं फटाफट। ये हमने ओपन कर लिया है, नीचे स्क्रॉल करते हैं इसे, ये सब आप स्किप कर देना गाइस। हमें जाना है वीपीसी नेटवर्क के अंदर एंड हमें एक वीपीसी नेटवर्क को क्रिएट करना है। तो कैसे करेंगे, ये वीपीसी नेटवर्क को मैंने कॉपी कर लिया इधर से, इधर आना, सर्च बार में पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। इधर फर्स्ट वाले पे क्लिक कर देना, ये आ चुका है। इधर क्रिएट वीपीसी नेटवर्क पे क्लिक कर देना, कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आ गया। अब आपको क्या करना है, इधर आना है, ठीक है। अब आपको नेम में आपको प्राइवेट नेट पेस्ट करना है, ठीक है। फुल स्टॉप मत करना guys, it might create a problem, तो फुल स्टॉप मत करना। इधर आना एंड इसको जो है पेस्ट कर देना। स्पेसिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना, अगर स्पेसिंग हुई हो तो एक बार चेक भी कर लेना, ठीक है। ये हमने कर लिया है। अब हमें नेक्स्ट काम क्या करना है, हमें for subnet creation mode click custom पे क्लिक करना है। सबनेट क्रिएशन हमें कस्टम पे क्लिक करना है, ऑलरेडी सिलेक्टेड है, ये ना सिलेक्टेड हो तो इधर कस्टम पे क्लिक कर देना। नीचे स्क्रॉल करते हैं। अब हमें सबनेट के लिए क्रिएट करना है, तो यार सबनेट का नेम जो है प्राइवेट नेट यू एस, इसको कॉपी कर लेना। फिर से वही चीज़, स्पेसिंग का काफ़ी ज़्यादा ध्यान देना। Then reason में हमें क्या सिलेक्ट करना है, U S central one and I P address में ये तो आईपी एड्रेस कॉपी कर लो अपना। एंड इधर आना, रीजन में इधर से पहले आईपी एड्रेस पेस्ट कर दो इधर, ठीक है। फिर region U S central one select करना है। सो, इसको नीचे स्क्रॉल करते हैं, यूएस सेंट्रल वन ये रहा, यूएस सेंट्रल वन पे क्लिक कर देना। ये हमारा काम हो चुका है। अब हमें क्या करना है, डन करना है, क्रिएट करना है एंड या वेट करना है जब तक वो क्रिएट हो रहा है, ठीक है। सो नीचे स्क्रॉल कर देना फुल, इधर डन पे क्लिक कर देना, ठीक है। एंड और नीचे स्क्रॉल करना एंड then create पे क्लिक कर देना। तो ये बेसिकली आपका एक सबनेट क्रिएट हो चुका है वीपीसी नेटवर्क का। सो इसे ओपन होने तो मतलब वीपीसी नेटवर्क एक तरीके से हमने क्रिएट करा। अभी ये क्रिएट हो रहा है, जब तक हमें वेट करना है, जब तक इधर पूरा ये बन के रेडी नहीं हो जाता है, ठीक है। इधर अभी वेट करते हैं गाइस, पहले से बन जाने दो, then हम आगे की प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं। तो हम देख लेते हैं हमें और क्या क्या करना है आगे। सो यार नेक्स्ट में हमें फायरवॉल रूल क्रिएट करना है। इस नाम का पूरी डिटेल दी है, इस नाम से हमें फायरवॉल रूल क्रिएट करना है। कैसे करना है, तो सबसे पहले जो है इसको कॉपी करके रख लो, ताकि हम जैसे ही वो कंप्लीट हो हम आगे बढ़ सके, ठीक है। मैंने कॉपी कर लिया है। इधर आते हैं, देखो इधर successfully created network private net हमारा क्रिएट हो चुका है। इसको क्रॉस कर देना आप। एंड अब फायरवॉल इधर साइड में दिख रहा है, इस पर क्लिक करना।
अब ये क्रिएट फायरवॉल रूल पे क्लिक करना, रूल ही क्रिएट करना है ना कि पॉलिसी, हाँ फायरवॉल रूल क्रिएट करना है। नेम हमें देना है जो अभी हमने कॉपी करा था ये, स्पेसिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान देना। एंड नेटवर्क प्राइवेट नेट रहेगा, इसको हमको वहीं से करना है। Target all instance in the network, I P range जो है ये वाला रहेगा, तो इसको कॉपी कर लो, मैं बताता हूँ। इधर आना, ठीक है, नेटवर्क पे इधर आना एंड ये प्राइवेट नेट सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद टारगेट पे स्पेसिफाइड टारगेट टैग जो है ना, इसको जो है all instance in the network पे क्लिक कर देना, ये हमने कर दिया है। I P address को जो है इधर पेस्ट कर देना, ठीक है। सो ये हमारा काम हो चुका है ऑलमोस्ट। अब बस छोटी मोटी चीज़ें करनी हमें बाकी है। प्रोटोकॉल एंड पोर्ट्स में हमें स्पेसिफाइड प्रोटोकॉल एंड पोर्ट्स करना है एंड पोर्ट्स के अंदर ट्वेंटी टू लिखना है, ठीक है। ट्वेंटी टू लिख देना, एक काम करना हाथ से ज़्यादा अच्छा रहेगा। सो यार नीचे स्क्रॉल करोगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद इस पर सिलेक्टेड ना हो तो इसको सिलेक्ट कर लेना, then T C P पे टिक करना एंड then इधर जो है ट्वेंटी टू लिख देना। मैंने लिख दिया है। अब नॉर्मली बस हमें शायद क्रिएट ही करना है और कुछ नहीं करना है बस। हाँ गाइस हमें क्रिएट करना है। सो, या इस पर क्रिएट पे क्लिक कर दो एंड ये हमारा फायरवॉल रूल भी जो है वो क्रिएट हो गया है। तो अब इसे बन जाने दो पहले एक बार, then हम आगे की प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। सो यार देखो इधर नीचे हमारा जो फायरवॉल रूल है वो क्रिएट हो रहा है, अभी लोड हो जाने दो एंड ये सक्सेसफुली क्रिएटेड हो चुका है, ठीक है। इधर आना, चेक my progress पे क्लिक करना, ये वाला जो टास्क है आपका कंप्लीट हो चुका है। अब हम सेकंड टास्क की ओर बढ़ते हैं। सेकंड टास्क में हमें क्या करना है, क्रिएट करना है एक V M instance with no public I P address. क्या करेंगे, सबसे पहले इसको कॉपी कर लेना एंड कॉपी करने के बाद आपको आना है इधर, then in तीन लाइनों पे क्लिक कर देना एंड इधर आके कंप्यूटर कंप्यूट इंजन पे जाना एंड इस पर क्लिक कर देना, ठीक है। एंड इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ, ये हमारा ओपन हो चुका है। अब इधर आके क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करना एंड इंस्टेंस की जगह पे जो भी हमने नाम कॉपी करा था पेस्ट करना है, स्पेसिंग का ध्यान देना गाइस, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, U S central one and U S central one C में एंड मशीन टाइप है एन वन स्टैंडर्ड वन, ठीक है। सो यार इधर आना, U S central one selected, U S central one C भी सिलेक्टेड ना हो तो ये जो एरो बटन है ना इस पर क्लिक करके सिलेक्ट कर लेना गाइस। इधर आना मशीन टाइप पे एंड इस पर क्लिक करके एन वन पे क्लिक कर देना, ठीक है। ये हमने कर दिया, एन वन स्टैंडर्ड वन आ गया है। कभी कभी तो एन वन स्टैंडर्ड टू भी आता है तो इस पर क्लिक करके एन वन स्टैंडर्ड वन पे क्लिक कर देना, ठीक है। सो हमारा अभी सही साट आ चुका है। अभी हमें क्या करना है, नेटवर्किंग में जाना है and then click on pencil icon, then इसको कॉपी कर लेना गाइस, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इधर आना है, नीचे स्क्रॉल करना है, सबसे एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना। एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद नेटवर्किंग पे ये याले एरो पे क्लिक करना एंड यहाँ इधर आने के बाद जो है इधर हाँ ऐड नेटवर्क इंटरफेस हमें ऐड करना है क्या, मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। इधर आके जो है इसको जो है एक सेकंड गाइस, इसको डिलीट करना एंड इसको नीचे स्क्रॉल करना, इसमें आना एंड इसमें आके प्राइवेट नेट सिलेक्ट करना, ठीक है। And yes, no subnet network in this region, I to use I P नहीं, हमें I P four use करना है अभी तो, बट इधर बोल रहा है कि आपका कोई सबनेट नहीं है, ठीक है। तो बेसिकली मैं देख लेता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है इधर।
सो यार इधर हमें जो है सबनेट नहीं बता रहा है, no subnet in this region. तो क्या करना है आपको, इसको जो है रिफ्रेश करना है एक बार, ठीक है। रिफ्रेश करने से क्या पता है अपडेट हो जाता है, तो वेट करो एक बार रिफ्रेश करने के बाद हमें वापस से सारी डिटेल्स भरनी पड़ेगी। सो, पहले एक बार हम चेक कर लेते हैं हमारा वो आया है या नहीं आया है। तो रिफ्रेश हमने कर लिया है, ये लोड हो रहा है, ये लोड हो चुका है, ठीक है। अब सबसे पहले नीचे आना, नीचे आने के बाद ये चीज़ चेक करना है कि आपको जो है प्राइवेट नेटवर्क में वो दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है, ठीक है। तो यार इधर आ चुका हूँ, नेटवर्क पे भी मैं आ चुका हूँ, नेटवर्क पे क्लिक करता हूँ। Then हम नीचे स्क्रॉल करते हैं, डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना एंड इधर आके इसको प्राइवेट नेटवर्क सिलेक्ट कर देना, ठीक है। ऑटोमेटिकली लिखा गया, तो बस रिफ्रेश करना पड़ेगा आपको एंड रिफ्रेश करने से आपका काम हो जाएगा, बाकी कोई प्रॉब्लम आने नहीं वाली। इधर आना, मशीन टाइप को जो है एन वन सेलेक्ट कर लेना, ये मैंने कर लिया है। एंड इधर से N one standard one automatically select हो जाएगी, ना आए इधर एन वन स्टैंडर्ड वन तो एरो पे क्लिक करके यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है। अब हमें इधर जो है U S central one and U S central one C यही लेना है। एंड अभी आपको क्या करना है, वापस से इधर आना है एंड वापस से अपना जो नाम था इधर से V M instance V M internal इसका नाम था, तो हमें इसको कॉपी कर लेना, इधर आना एंड इसको जो है पेस्ट कर लेना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमने कर ली है एंड बस अब आपको जो है क्रिएट पे क्लिक कर देना है, आपका पूरा काम डन हो चुका है ये वाला। एंड एक्सटर्नल I P जो है नन है हमारा, ठीक है। तो वो हम कर लेते हैं, हमने शायद वो नहीं करा है नेटवर्क में। सो एक्सटर्नल I P पे हम जाते हैं ऊपर, सो इधर आना, ठीक है। इधर एक्सटर्नल I P जो है इधर तो कुछ दिया है नहीं वैसे, एक्सटर्नल I P इस पर क्लिक करना एंड इधर शायद नन का ऑप्शन होगा, इस पर क्लिक कर देना, ठीक है। एक्सटर्नल I P none पे क्लिक करना, डन पे क्लिक कर देना इधर एंड then normally बस क्रिएट पे क्लिक कर देना। सो ये हमारा काम हो चुका है, इसे बन जाने दो गाइस। एंड ये वाला जो टास्क है आपका कंप्लीट हो चुका होगा। एंड या वेट करो एक बार, चेक my progress पे क्लिक करना है, ये वाला टास्क जो है डन हो चुका है। आपको क्या करना है, एक बेस्टियन होस्ट क्रिएट करना है वीएम इंटरनल का। तो कैसे क्रिएट करेंगे, फिर से हमें एक इंस्टेंस क्रिएट करना है इस नाम से, तो इसको कॉपी कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। इधर आना वापस से, फिर से हम क्रिएट पे क्लिक करेंगे। एक सेकेंड गाइस, पहले ना एक चीज़ करना है कि उसको बन जाने देना, नहीं तो है ना आएगा नहीं वो इधर, जब हम करेंगे ना उसको तो इधर उसमें नहीं आ पाएगा ये। सो वेट करो, पहले उसे क्रिएट हो जाने दो, हम बाहर जाके चेकआउट करते हैं कि वो क्रिएट हुआ है या नहीं। देखो क्रिएट हो चुका है, ग्रीन टिक लग चुका है। अब आप क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक करना वापस से एंड या इधर आके इसको जो है पेस्ट करना। आपने जो नाम कॉपी करा था स्पेसिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान देना, U S central one and U S central one C ही रहना है। सो आप इधर से क्लिक करना, अगर आपका ना हो तो मशीन टाइप वापस से आपको जो है एन वन सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। एन वन सिलेक्ट कर लेना, ये मशीन टाइप हमने सिलेक्ट कर दी है। And sorry guys, machine type जो है आपको एफ वन सिलेक्ट करना है, तो इधर से क्लिक करना एंड मैं ऊपर जाता हूँ। ऊपर जाने के बाद F one F one F one, एक सेकेंड, मशीन मशीन टाइप जो है एफ वन माइक्रो है। Okay so guys machine type आपको एफ वन माइक्रो सिलेक्ट करना है, तो ये इधर आना एंड इस पे एफ वन माइक्रो क्लिक कर देना। ये एन वन रहेगा एंड इधर नीचे आपको एफ वन माइक्रो मिल जाएगा, ठीक है। सो ये आपको मिल चुका है। अब आपको क्या करना है, set access for each A P I, ठीक है। हमें सेट एक्सेस करना है, रीड एंड राइट करना है। तो यार नीचे स्क्रॉल करना, नीचे स्क्रॉल करने के बाद और नीचे जाते जाना जाते जाना, ठीक है। Set access for each A P I पे सिलेक्ट कर लेना। ये हमारा काम हो चुका है। अब इतनी सारी चीज़ें आ चुकी है, इसमें हमें कुछ करना है क्या, कंप्यूट इंजन को हमें रीड एंड राइट पे सिलेक्ट करना है। तो यार ठीक है, हम वो भी कर लेते हैं। इधर कंप्यूट इंजन दिख रहा है आपको, इस पर क्लिक करना एंड इसको रीड एंड राइट पे क्लिक कर देना, ठीक है। रीड ओनली पे मत करना गाइस, प्रॉब्लम हो जाएगी। एंड then advance पे क्लिक करना। अब इधर हमें जाना है नेटवर्किंग में, इंटरफेस पे जाके हमें जो है प्राइवेट नेट यू एस और एम्पेरल पे क्लिक करना है। तो प्राइवेट नेट कॉपी कर लेना, ठीक है। इधर आना, नेटवर्क पे क्लिक करना एंड इसको नीचे स्क्रॉल में कर लेता हूँ, ठीक है। इधर सबनेट पे आना, सबनेट पे क्लिक करना, मतलब नेटवर्क इंटरफेस पे क्लिक करना, इधर से प्राइवेट नेट सिलेक्ट कर लेना। ये ऑटोमेटिकली लिखा जाएगा। ये ना आए तो एक बार इसको वापस से रिफ्रेश करके सारी डिटेल भर देना एंड आपका काम हो जाएगा। इंपेरल ही ये सिलेक्टेड है ऑटोमेटिकली, अगर आपका ना हो तो आप सिलेक्ट कर लेना गाइस। एंड या हमारा काम हो चुका है, हमें बस अब डन पे क्लिक करना है और क्रिएट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यार डन पे हम क्रिएट कर मतलब डन पे क्लिक कर देते हैं। नॉर्मली नीचे आएंगे, डन पे क्लिक करना है आपको एंड इधर जो है क्रिएट का ऑप्शन नहीं आ रहा है। देखो इधर ये जो है ना लैब्स में बग्स है, तो बेसिकली आपको क्या करना है, इसको वापस से रिफ्रेश करना पड़ेगा पूरा एंड वापस से सारी डिटेल्स भरनी पड़ेगी। तो जब आप नीचे आके देखोगे तो आप देखो, मैं आपको बताता हूँ कि क्रिएट का ऑप्शन जो है वो आ जाएगा। सो आपको बेसिकली कुछ भी प्रॉब्लम है, आपको पेज को रिफ्रेश करना है एंड आपका काम जो है हो जाएगा। मैं एक बार नीचे जाकर दिखा देता हूँ कि इधर क्रिएट का ऑप्शन हमें ओपन हुआ है कि नहीं। देखो अब ओपन हो चुका है क्रिएट का ऑप्शन। सो बेसिकली यही चीज़ है कि आपको ये चीज़ें को ध्यान में रखना है। एंड वापस हम सारी चीज़ें भर देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है हमें इधर। वापस से इधर जो है मशीन सीरीज को एन वन सिलेक्ट कर लेना है ना, एंड इधर जाके एफ वन माइक्रो सिलेक्ट कर लेना। ये U S central one, U S central C ही रहना है, सो इसको वैसे का वैसे ही रहने देना। मैं ऊपर जाता हूँ वापस से, नेम कॉपी करता हूँ इधर से, स्पेसिंग का बहुत ज़्यादा ध्यान देना गाइस, ठीक है। इधर आना, इंस्टेंस के नेम की जगह इसको पेस्ट कर देना, नीचे स्क्रॉल करना, नीचे स्क्रॉल करना करना एंड इधर set A P I for each, मतलब set access for each A P I पे क्लिक करना, नीचे आना, ठीक है। नीचे आने के बाद कंप्यूट इंजन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करना, रीड एंड राइट पे क्लिक कर देना। एंड अब आपको नेटवर्क इंटरफेस में आना है, नेटवर्क एडवांस ऑप्शन पे क्लिक करना, नेटवर्क नेटवर्किंग पे क्लिक करना एंड डिफॉल्ट पे एक बार अपना माउस को प्रेस करना, डिफॉल्ट पे क्लिक करना एंड प्राइवेट नेट को चूज कर लेना। ऑटोमेटिकली इधर लिखा आ जाएगा आपका काम हो गया है ये वाला। नीचे स्क्रॉल करना, ये एम्पेरल पे ही सिलेक्टेड होना चाहिए, ना हो तो इधर से क्लिक करके एम्पेरल पे सिलेक्ट कर लेना एंड या डन पे क्लिक कर देना एंड इधर क्रिएट पे क्लिक कर देना, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है, इस बार हमारा क्रिएट हो चुका है, तो इसको क्रिएट हो जाने दो। एंड ये सारी चीज़ें हमने कर ली है। चेक my progress पे क्लिक करोगे तो आपका जो ये वाला काम है ये भी कंप्लीट हो चुका है, है ना। अब आपको क्या करना है, एस एस एच पे कनेक्ट करना है किसके, वी एम बिस्टॉन्स पे। तो यार कैसे करेंगे, तो इसको सबसे पहले तो आप कॉपी कर लेना इस वाली कमांड को, इधर आना, एक बार इसको क्रिएट हो जाने दो, ठीक है। फिर मैं आपको बताता हूँ, तब तक आप इधर से अपना एक्टिवेट कर लो क्लाउड शेल को। ये हमने कर लिया है एक्टिवेट, ये इधर ऑन हो रहा है, इसे ओपन हो जाने दो। इधर देखो ये हमारा बन चुका है सक्सेसफुली, बट अभी इसको पहले ऑन हो जाने दो, ठीक है।
सो, ये ऑन हो रहा है, मैं इसकी साइज़ थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से विजिबल हो जाए। एंड या अभी ये लोड हो रहा है गाइस, ये लोड हो चुका है, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, इधर ये एस एस एल सेल के नीचे एरो पे क्लिक करना एंड व्यू इन गूगल क्लाउड पे क्लिक कर देना, ठीक है। Then run command पे क्लिक करोगे तो ऑटोमेटिकली एक लाइन लिखी आ जाएगी, बस एंटर प्रेस करना है आपको। Then authorise पे क्लिक कर देना, कभी कभी ऑथोराइज ना भी आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब ऐसा आएगा तो आपको कैपिटल वाई लिख के एंटर प्रेस करना है, then दो बार एंटर प्रेस करना, आपका कुछ ऐसा शेल ओपन हो जाएगा। अब ये ऑटोमेटिकली एक लाइन आ जाएगी इसके अंदर, जब आप अपनी कमांड को पेस्ट करोगे जहाँ पे, सो उसे आ जाने देना पहले। ये आ चुकी है और आपने जो कमांड कॉपी करी थी पेस्ट करना, ठीक है, एंड एंटर दबा देना। सो यार ये आपका काम हो चुका है। एंड नीचे स्क्रॉल करना, अब इसको कॉपी कर लेना, इसको कॉपी करने के बाद जो है इधर आना एंड इसको पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। ये हमारा काम हो गया है। एंड जब वो बाय बोले तो कैपिटल वाई से लिखना एंड एंटर प्रेस कर देना, ठीक है। ये हमने कर दिया। तो अब आपको क्या करना है, ये आपसे पूछ रहे हैं एंटर फॉर पास फ्रेज, तो यार एंटर प्रेस करना है अभी आपको इधर एक बार एंटर, दो बार एंटर एंड आपका काम जो है वो हो गया है। वापस से वेट करना है, ऑटोमेटिकली हो जाएगा सही। अब आपको क्या करना है, इस कमांड को कॉपी करना है एंड इधर आना है, इसको पेस्ट करना है, एंटर दबाना, वापस इधर आना, ठीक है, एक सेकेंड गाइस, एंड इसको कॉपी करना है आपको एंड वापस इधर आना है। ये एक बार रन हो जाए उसके बाद हमें वाली कमांड को पेस्ट करना है, एग्जिट, ठीक है। तो यार ये हो चुका है रन, इधर एग्जिट प्रेस करना, एंटर दबा देना, फिर से इधर से एग्जिट कॉपी करना एंड इधर वापस से आना, पेस्ट करना, एंटर दबाना। ये आपका काम हो चुका है। नीचे स्क्रॉल करना एंड अब हम टास्क टू करते हैं। टास्क टू में हमें क्या करना है, एक बकेट क्रिएट करना है, ग्लोबल नेम एंटर करना है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इधर से अपना यूजर जो जी सी पी का प्रोजेक्ट I D इसको कॉपी कर लेना, ठीक है। अब इधर आना, मैं इसको मिनिमाइज कर देता हूँ अभी। अब आपको ये तीन लाइनों पे क्लिक करना है एंड इधर जाके क्लाउड स्टोरेज पे आना है एंड इस पर एक बार क्लिक कर देना, ठीक है। सो आपका क्लाउड स्टोरेज जो है बेसिकली ऑन हो जाएगा एंड या क्लाउड स्टोरेज ओपन हो चुका है। अब इधर क्रिएट पे क्लिक करना, ठीक है। एंड इधर जो है आपका जो अभी आपने जी सी पी की प्रोजेक्ट I D copy करी, यहाँ पे पेस्ट करना, कंटिन्यू पे क्लिक करना, ठीक है। एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद इधर जो है हमें मल्टी रीजन बोला है एंड then create करना है, ठीक है। ये मल्टी रीजन पे सिलेक्ट कर देना, बस आपका काम हो गया है। नीचे आना एंड इधर क्रिएट पे क्लिक कर देना। सो ये वाला ये वाला टास्क हमारा हो चुका है। ऐसा बोले तो या कंफर्म पे क्लिक कर देना, ये हो गया अपना काम। नीचे स्क्रॉल करना एंड अब आपको जो है इसको कॉपी करना है एंड इसको कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, इसको अपने एक नोट पैड में लिख लेना, ठीक है। नोट पैड मैंने मान लो इधर डाल दिया एंड इसको ओपन कर लिया नोट पैड एंड इसको पेस्ट कर देना इधर। अब आपका जी सी पी का प्रोजेक्ट I D copy करना एंड इसको इधर लाना, इसको मैं बड़ा कर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, लास्ट वाला ये जो है ना माई विकेट लिखा हुआ है उसको हटाना एंड आपकी जी सी पी की प्रोजेक्ट I D paste कर देना। अब इस कमांड को कॉपी करना, वापस से आना अपने क्लाउड शेल के ऊपर, ठीक है। मैं आता हूँ क्लाउड शेल के ऊपर, इधर ये हमारा बन चुका है बकेट। अब आपको क्या करना है, इसको बड़ा करना है वापस से एंड इसको मैं क्रॉस कर देता हूँ। इस कमांड जो भी हमने करी है इसको पेस्ट करना, एंटर दबाना, आपका काम हो जाएगा, ठीक है। एंड या ये देखो फाइल अपलोड हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, वापस इधर आना है, नीचे स्क्रॉल करना है। आपको ये सारी चीज़ें करने की ज़रूरत है, देखते हैं एक बार इसको हमें करना है या नहीं करना है, या को करना है एंड टास्क थर्ड को भी करना है एंड टास्क टास्क थर्ड तक हमें करना है, ठीक है गाइस, सॉरी ये एक गलत पेज ओपन हो गया। सो हमें टास्क थर्ड तक करना है एंड अभी हम टास्क टू पे। सो बेसिकली हमें थोड़ा सा और करना है, थोड़ा लेंदी है ये लैब, तो that's why हमें थोड़ा टाइम लग रहा है इसमें, बट या मैं बहुत ईजी वे में आपको बता रहा हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। सो हमने ये वाला काम कर लिया। अब हमें वापस से कंप्यूट इंजन में जाना है एंड वी एम बिस्टॉन्स का ये कॉपी करना है एंड इसको कॉपी कर लो सबसे पहले तो, ठीक है। इधर लेके आओ एंड या एंटर दबाना, इधर पेस्ट कर देना वाली कमांड को। अब आपको क्या करना है, वापस से आना है इधर, इधर आने के बाद अपनी जी सी पी की प्रोजेक्ट I D copy करना, इधर आना है वापस से एंड इसको जो है इधर से रिमूव कर देना। ये मैंने रिमूव कर दिया, इधर पेस्ट करना, ठीक है। इस कमांड को अब आप कॉपी, इस कमांड को आप कॉपी कर लेना, ठीक है, पूरी फुल स्टॉप के साथ, एंड कॉपी कर लिए ये मैंने। अब इसको मिनिमाइज कर दो, वापस से आप जाना इधर, ठीक है। अब इसको मिनिमाइज करना, अब वी एम इंस्टेंस पे जाना है आपको, इन तीन लाइनों पे क्लिक करना एंड कंप्यूट इंजन पे क्लिक करना, ठीक है। कंप्यूट इंजन पे क्लिक करोगे तो आपका वी एम इंस्टेंस जो है वो ओपन हो जाएगा। ये ओपन हो चुका है। अब इधर आपको जो है वी एम बिस्टॉन्स को वापस से कनेक्ट करना, इन तीन लाइन मतलब इन एरो पे क्लिक करना and view in Google Cloud पे क्लिक करना and run in cloud shell पे क्लिक कर देना, ठीक है। Then enter press करना, ऑटोमेटिकली कमांड लिखी आ जाएगी, ठीक है। अब ये कनेक्ट हो जाएगा, इस बार आपको कुछ भी ज़्यादा करने की जरूरत नहीं पड़ेगी एंड ये कनेक्ट हो जाएगा। ये देखो हो चुका है। कमांड जो हमने करी है अभी चेंजेस, उसको यहाँ पे पेस्ट करना, एंटर दबाना, तो ये हो चुका है। एंड या अब हम नीचे स्क्रॉल करेंगे, ये हमारा काम हो चुका है। अब इसको कॉपी कर लो वापस से एंड नहीं गाइज, अब हमें इसको कॉपी करना है, ठीक है, इसको कॉपी करना है वाली कमांड को एंड इधर आना है, इसको जो है पेस्ट करना है, एंटर दबाना है, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है। अब इधर आना है एंड एक सेकेंड गाइज, प्रोबेबली है ना ये थोड़ा सा मेरा प्रॉब्लम देता है कभी कभी। अब मैं इसको कॉपी करूँगा वापस से, इसको मैं इंक्रीज करूँगा साइज एंड एंटर दबाऊंगा वाली कमांड को। सेम चीज़ करनी है, वापस अपना इधर से जी सी पी का प्रोजेक्ट I D copy कर लेना, ठीक है। ये मैंने कर लिया प्रोजेक्ट I D copy. अब मैं इसको यहाँ से जो है रिमूव करूँगा एंड पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है। इस कमांड को कॉपी कर लेना वापस से एंड या इधर आना, पेस्ट करना, एंटर दबाना, ये हमारा काम हो गया, ठीक है। इसको रन हो जाने देना, ये हो जाएगा रन, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड हाँ, हमको फिर कंट्रोल सी प्रेस करना है एंड हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। सो यार बेसिकली हमने ये कमांड को रन कर दिया है। एक एक मिनट इसको रन हो जाने देना एंड then normally आपको कंट्रोल सी दबाना है इसको रोकने के लिए। सो, या वेट करो, देखो इधर अभी चल रहा है, this should not work क्योंकि, ठीक है गाइस। अब आपको क्या करना है, कंट्रोल सी पे प्रेस कर देना है, आपका काम हो गया यहाँ पे। अब आपको नीचे स्क्रॉल करना है, अब आपको क्लोज करना है एस एस शेल टर्मिनल को। क्या करना, ई एक्स I T लिख देना एंड एंटर प्रेस कर देना। ये हमारा काम हो चुका है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करना, अब हमें वी पी सी नेटवर्क के अंदर जाके, प्राइवेट नेटवर्क के अंदर जाके सबनेट को ओपन करना है, उसको एडिट करना है, ठीक है। तो यार वापस चलते हैं वी पी सी नेटवर्क के अंदर, इसको मैं मिनिमाइज कर देता हूँ, ठीक है। अब ऊपर जाना, सर्च बार में वी पी सी लिखना, ठीक है। एंड वी पी सी नेटवर्क आपको दिख रहा होगा, इसको ओपन कर लेना एंड या इधर ये जो वी पी सी नेटवर्क दिख रहा है इस पर क्लिक कर देना।
सो, ये ओपन हो रहा है गाइस, ये ओपन हो चुका है। अब प्राइवेट नेटवर्क के अंदर क्लिक करना, then ये ओपन हो रहा है। अब इधर एडिट पे क्लिक कर देना, ठीक है। एडिट पे क्लिक करने के बाद आपको जो है ऐसा कुछ ऑप्शन दिख रहा होगा। इधर आपको क्या करना है, इधर आपको जो है एडिट करना है फॉर प्राइवेट गूगल एक्सेस, उसको हमें ऑन कर देना है, ठीक है यार। प्राइवेट गूगल एक्सेस जो है हमें ऑन कर देना है। सो बेसिकली नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यार इसमें तो कुछ दिख नहीं रहा है। एक second guys, private network access को हमें ऑन कर देना है, बट ऐसा कुछ हमें इधर दिख भी नहीं रहा है। सो एक सेकेंड गाइस, इसको मत करो कुछ भी चेंजेस, एंड बैक करना, वापस से प्राइवेट नेटवर्क पे आना, ठीक है। प्राइवेट नेटवर्क पे हम आ गए। अब प्राइवेट नेटवर्क के अंदर आने के बाद हमें private net dot U S के सबनेट को ओपन करना है, ठीक है गाइस। तो यार ये जो नीचे दिख रहा है ना प्राइवेट नेट यू एस, तो इस पर क्लिक कर देना, ये ओपन हो रहा है। एंड या अब इस पर क्लिक करना है एडिट पे, एंड इधर आपको दिख जाएगी चीज़ें, नीचे स्क्रॉल करना, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद इसको जो है ओपन करना एंड जो है सेव कर लेना, ठीक है। ये हमारा काम हो चुका है, ये ओपन हो चुका है, अपडेट हो रहा है हमारा अभी। अब आपको वापस से जाना है वी एम इंस्टेंस के अंदर एंड वी एम इंस्टेंस को कनेक्ट करना है, इसको कॉपी कर लेना वापस से, ठीक है। इधर आना एंड वापस से आपको इन तीन लाइनों पे क्लिक करना है, वापस से कंप्यूट इंजन पे जाना है, ये रहा कंप्यूट इंजन, इसको ओपन कर लेना, ठीक है। मैं इसकी साइज वापस से अब बढ़ा देता हूँ, मैं फिर से इसका काम आएगा। सो यार ये ओपन हो रहा है, ठीक है। इधर से वापस से एग्जिट दबाना, एग्जिट लिखना, एंटर दबा देना, ठीक है। सो हम बाहर आ चुके हैं। अब इस पर वापस क्लिक करना and view in Google Cloud पे क्लिक करना and run in cloud shell पे क्लिक करना एंड एंटर प्रेस कर देना, ठीक है। एंटर प्रेस करने के बाद ये जो है ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा आपका, वापस से ऑटोमेटिकली कमांड लिखी आई है, ठीक है। आपको बस उस पर क्लिक करना है। अब जो हमने कमांड कॉपी करी यहाँ पे पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। सो ये हमारा काम हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, नेक्स्ट कमांड जब वो पूछे तो हमें वाई टाइप करना है, बट अभी पहले इसको कॉपी कर लेंगे हम एंड इधर आना एंड इसको इधर पेस्ट कर देना। वापस अपनी qwiklabs की प्रोजेक्ट आईडी को कॉपी करना, ठीक है। कॉपी करने के बाद जो है आपको इसको रिमूव करना है, पेस्ट करना है। याली कमांड को जो है कॉपी कर लेना फटाफट। कॉपी करने के बाद जो है इसको इधर लाना एंड इसको यहाँ पे पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। ये हमने कर दिया है एंड या हमारा काम हो चुका है याला भी। अब मैं जाता हूँ वापस से अपने इधर एंड चेक my progress पे क्लिक करना, याला टास्क जो है कंप्लीट हो चुका होगा आपका, ये हो चुका है गाइस। अब आपको नीचे आना है, ठीक है। अभी हम उसी के इंस्टेंस शेल के अंदर ही है, तो यार इसको कॉपी कर लेना, ठीक है। इसको कॉपी करने के बाद इधर आना, पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। ये रन हो रहा है, इसे रन हो जाने देना। Then इसको जो है नीचे आना, इसको कॉपी करना, इसको कॉपी करने के बाद जो है इधर आना, इधर आने के बाद एक बार ये रन हो जाए कमांड, then हम अपनी नेक्स्ट को पेस्ट करेंगे। तो पहले इसको रन हो जाने दो गाइस, अभी ये रन हो रहा है, सो वेट करते हैं पहले इसका रन हो जाने का। सो यार गाइस ये कमांड जो है इसने एरर दे दी है। अभी हमको क्या करना है, थोड़ा रन होने में टाइम लिया, बट आपको क्या करना है, इधर एग्जिट पे क्लिक करना, ठीक है। फिर से अब आपको क्या करना है, याली कमांड को इधर पेस्ट करना है यार गाइस, ठीक है। इसको वापस से कॉपी कर लो, नहीं ऊपर वाली कमांड को फिर से कॉपी करना, ठीक है। कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है, मैंने पहले इधर एग्जिट लिखा है गाइस, उसके बाद आपको फिर से ये कमांड को पेस्ट करना है, एंटर दबाना है, ठीक है। ये रन होने देना, ये रन हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कॉपी करना है एंड वापस इधर आना, एक बार ये रन हो जाए फिर इसको पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। ये हमने एंटर दबाया, अब ये भी रन हो जाएगी फटाफट। हमने शायद है ना पहले पुराने वाले बिस्टॉन्स के अंदर ही रन कर दी थी, that's why problem create हुई, बट अब नहीं होगी। इसको कॉपी कर लेना आप एंड वापस से इधर आना, ठीक है। ये हो चुका है, अब इसको पेस्ट करना, एंटर दबाना एंड याला भी कमांड रन हो गया सक्सेसफुली। अब आपको क्या करना है, कंट्रोल सी दबाना है एंड क्लोज करना है एस एस एल को। तो यार ठीक है, ये भी हम कर देते हैं फटाफट। कंट्रोल एक बार एक काम करना, पहले इधर जो है कंट्रोल एक बार इसको रन हो जाने दो गाइस, पहले इसको रन हो जाने दो, ठीक है। तो इसको रन हो जाने के बाद हम आगे की प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं। अभी ये जो है देखो हमने यही वाली कमांड रन करी थी तो ये रन हो रही है, बट इसे रन हो जाने दो, तब तक हम अपना काम करते हैं आगे जाकर। अभी आपको क्या करना है, नेटवर्क सर्विस में जाना है क्लाउड एन ए टी के अंदर, ठीक है। तो यार नेट क्लाउड एन ए टी के अंदर हम चलते हैं फटाफट। क्लाउड एन ए टी पे मैंने कॉपी कर लिया, इधर आता हूँ मैं एंड इसको रन होने दे दो, अभी इसको कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। इधर आना, पेस्ट करना cloud N A T and cloud N A T के अंदर क्लिक कर देना एंड यह क्लाउड एन ए टी on हो रहा है। इसके बाद हमें क्या करना है, get start to configure N A T gateway and specify करना है गेटवे का नेम एन ए टी कॉन्फिग, तो इसको कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। एंड यह क्लाउड एन ए टी open नहीं हुआ अभी, एंड वापस इस पर क्लिक कर देना। सो ये ओपन हो रहा है गाइज, इस बार ये ओपन हो चुका है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना, ठीक है। एंड uh, कुछ ऐसा ओपन हो चुका है। गेटवे का नाम अभी जो हमने कॉपी करा था पेस्ट करना है, स्पेसिंग का ध्यान देना, नेटवर्क प्राइवेट नेट और यू एस सेंट्रल वन ये हमें करना है। तो नेटवर्क पे जाना, प्राइवेट नेट पे सिलेक्ट कर देना एंड रीजन जो है यू एस सेंट्रल वन, तो ये एक ही रीजन होगा इधर, ये सिलेक्ट कर लेना। एंड अब शायद हमें जस्ट क्रिएट करना है इधर एंड या create router, cloud router for cloud router, create cloud router, create a new cloud router पे क्लिक करना है। तो इसको क्लिक करना, क्रिएट ए न्यू राउटर पे क्लिक करना, ऑटोमेटिकली ऐसा ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, क्लाउड राउटर का नेम देना है नेट राउटर, ठीक है। मेरी स्पेसिंग आ रही है, देखो इस बार इस बार यही प्रॉब्लम होती है कि दिखती नहीं है स्पेसिंग, बहुत ध्यान से देखना पड़ेगी। इसको स्पेस दबाना, ये हो गया। आपको क्या करना है, बस क्रिएट पे क्लिक कर देना, नेम हमने दे दिया है, क्रिएट पे मैंने क्लिक कर दिया है, तो ये क्रिएट हो चुका है। अब आपको क्या करना है, क्रिएट पे क्लिक करना है एंड बस इसका स्टेटस चेंज होने तक वेट करना है, ठीक है। तो यार इधर क्रिएट पे क्लिक कर देंगे हम एंड ये रन हो रहा है। जब तक ये बन रहा है आपको वेट करना है। देखो रनिंग लिखा गया, मतलब हाँ आपका काम हो गया है सक्सेसफुली। अब आपको क्या करना है, नीचे आना है, कंप्यूट वापस से हमें वी एम इंस्टेंस पे जाना है, ठीक है। हम कर लेंगे ये काम। अब इसको कॉपी कर लो गाइस, याली कमांड को, ठीक है। इधर आना, वापस से मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ बड़ा। अभी जो है इधर आपको जो है इस कमांड को पेस्ट कर देना एंड एंटर दबा देना है, ठीक है। तो ये हमने दबा दिया एंटर, ये रन हो रहा है, कैपिटल वाई लिखना एंड एंटर दबा देना, ठीक है। ये हमारा हो चुका है। अब दो बार एंटर दबा देना, ये हमारा काम हो चुका है, ठीक है। ये अब आपको क्या करना है, नेक्स्ट आगे का काम करना है। तो यार इसको कॉपी कर लेना आप एंड बस इधर आना, एंड ये जैसे ही रन हो जाए एक बार, then हम अपने आगे की प्रोसेस को कंटिन्यू करते हैं। अभी वेट करो, पहले एक आउट मतलब इसके बाद हमें कमांड पेस्ट करने के लिए वो देगा। सो, अभी हमने जो कमांड कॉपी करी वो हमें वहाँ पे पेस्ट करनी है। ये लैब थोड़ी सी बड़ी जा रही है गाइस, बट हाँ हमने सारी प्रोसेस कवर करी है। सो, अभी एरर आ गई क्योंकि हम शायद गलत इंस्टेंस में, तो यार एग्जिट पे क्लिक करना सबसे पहले तो यहाँ से, ठीक है। अब याली कमांड को फिर से रन करना, यही प्रॉब्लम हो रही है कि इंस्टेंस को बार बार बंद करना पड़ रहा है, तो इसको कॉपी करना, इधर आना, पेस्ट करना, एंटर दबाना, ठीक है। ये हमने कर दिया है, वापस से ये हो जाएगा रन, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, इधर आना है, इसको कॉपी करना है वापस से एंड इधर आना है, ठीक है। ये हो चुका है रन, पेस्ट करना आप तो एंटर दबा देना, ठीक है। ये रन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। एंड या बस आपको क्लोज करना है एंड ये हमारा टास्क कंप्लीट हो जाएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो या आपकी लैब कंप्लीट हो चुकी है गाइस, अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस नॉर्मली आपको एंड लैब करना है, मैं आपको टिक दिखा देता हूँ, लग चुका है। एंड I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ऐसी जो इन्फॉर्मेशन है आपके लिए लाते रहते हैं, ठीक है। सो मैं फटाफट आपको दिखा देता हूँ कि लैब पे टिक लगाए कि नहीं लगाए। सो यहाँ मैं नीचे स्क्रॉल कर देता हूँ। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप देखोगे तो यार देखो याला जो है हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है, मतलब इसकी सेकंड वाली लैब भी हमारी कंप्लीट हो चुकी है। तो I hope video अच्छी लगी होगी, वीडियो को लाइक कर देना।